और देखिए हमको नॉर्मलाइजट साबित करना ऑग करना है। तो देखिए सबसे पहले हमको यह पता होना चाहिए कि नॉर्मलाइज व्योफ फंक्सन होता क्या है अब देखिए अगर हम इंटिग्रेशन करते हैं तो ये कुछ इस प्रकार से देखें अगर हम integration करते है जिरो से a मान लीजिए साइ स्क्वेर दी एक्स की value कितनी होनी चाहिए 1 होनी चाहिए यानि कि wave function साइ का अगर square करते है और इसको integrate करते है 0 से a तक तो हमें answer कितरा मिलना चाहिए 1 मिलना चाहिए तब भी हम उसको क्या कहते है नोर्मलाइस्ट वह फक्सर कहते है यानि कि अगर हम हमको यह जो साइ की value दी गई है जो है अंडरूर 2 अपोन है साइन पाई एक्स अपोन है उसको normalized प्रूव करना है तो इसकी value कितनी आनी चाहिए उसका answer आना चाहिए 1 चलो हम पर x की limit दी गई है जो x है वो 0 से बड़ा है और a से छोटा है यानि कि जो lowest value है x की वो हो सकती है 0 और जो highest हो सकती है वो हो सकती है a इसलिए हमने 0 से a limit add की है अब देखें साइ स्क्वेर करना है साइ की value क्या दी गई है मैं यहाँ पर लिखता हूँ देखें और 100 टू अपोन ए कि साइन के पाई x अपोन ए यह दी गई है इंग इनके अब करते हैं इसक्यॉट कॉयर में करते हैं ड. स्थी एक्स 갇ंवyan एक इस का atmosphere में क्या लेना है जिरो लेना इह गे को देखते हैं यह अगे अब देखी क्यों के इंटीग्रेशन जिरो से अब देखें यहां पर अंडर रूट टू पॉपन एका स्क्वेर का लगा तो नूहेंक plutiprene थाएगा तो आएगा साइन का स्क्वेयर, साइन स्क्वेयर पाइ एक्स अपॉन ओप जो अक्सर गलती करते हैं कि पाइ एक्सर कंअ यहां European चंब सब्फ़ूर में ज्र्द भाजी में एसे गलती बिल्कुल मत करना है किसा इसाइज इस्वेरफ न cn2 थिटा करते समय थिट्था का भी करते है क्या नहीं गरते तो इस प्रकार- यहां पर सिर्फ स्स्केर होगा सै इंहं का मतलब यह साइन का ही function है अब देखिए यहां पर हम इसको इस प्रकार लेखते है तू अब देखिए साइन स्क्वेर थीटा है मैं इसका क्या आंसर होता है और आपको किसी चीज का स्क्वेर थीटा Grcken तो मैं यहां पर इसकी value z करता हूं देखें तो sin square की जगह मैं क्या लिखूंगा 1-cos 2 theta यानि कि 2 और theta क्या है यहां पर पाई एक्स अपर ए यह थिटा ही है समान लेजिए पाई एक्स अपर ए डिवेड़ वेड़ बाई टू है लिएक्स आई होपको समझ में आ रहा है मैंने क्या किया मैंने सिर्फ साइन स्क्रेट टिटा की जगह पर क्या एड़ किया है 1-cos 2 theta divided by 2 एड़ किया है अब देखें इसको थोड़ा चोटा कर देता हूं कि अब देखें यहां पर है टू अपोन ए यहां पर नीचे देखी दो है इसमें क्या है नीचे नीचे दो है और यह जो दो है वो एक के नीचे भी दो है और cos 2n pi x के नीचे 2n 2pi x अपोन एक के नीचे भी दो है यानि कि मैं इसको इस प्रका लेख सकता हूं 0 से a 1 by 2 minus cos 2pi x अपोन a divided by 2 bx ऐसे भी मैं लेख सकता हूं अब देखें यहां पर देखें दोनों side 1 by 2 है यहां पर भी 1 by 2 है यहां पर नीचे 2 है उपर तो 1 ही होगा वह इसा बान सकते हैं तो हम क्या करते हैं उसको common निकाल लेते हैं यानिकि 2 upon a into 1 by 2 अब देखें मैं यहां पर लिखता हूं 0 से a यहां से 1 by 2 हमने जो था वह common निकाल लिए अब कुछ बचा नहीं यह 1 बचा है और साथ मैं देखें यहां अब डी एक्स तो ही इतले में यह रख तो 1 डी एक्स माइनस अब देखें इसको भी मैं multiply कर देता हूं इंटिक्रेशन की साइन को भी कोस क्या बचेका कोस टू पाई एक्स अपॉन ए बचेका निचे 2 है उसको तो हमने common निकाल लिया देखें यह जो इंटिक्रेशन की साइन है वो वन बाई टू के पर भी लागव होती है और कोस्ट टू पाई एक्स अपॉन एक्स के ऊपर भी लागव होती है इसलिए मैंने यहां पर दुबारा लेकिए अब देखें यहां से दो दो कैंसल हो जाएगा क्या बचेका वन इंटिक्रेशन होता है एक्स और यहां पर लिमिट अब एड़ करने है तो जीरो से एड़ करें अब देखें यह कैसे आई है इंटिक्रेशन अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो उसके लिए मैंने पूरा वीडियो बढ़ाया है जिसमें मैंने मैंस के सारे ओपरेशन फिसिस्क चे सारी चीजें समझाई है वह आप जरूर देखीगा मैंनस देखिए अब यहां दूसरा एक नया इक्वेशन आ रहा है अब यह कोस एठीटा अगर आपको किसी इंटिक्रेशन करना हो कोस एठीटा का तो उसका आंसर होता है साइन एठीटा अपोन एठीटा होत यहां न च पा डवलेस अब ऐसा मन लीजिए तो कोस एठीटा का इंटिक्रेशन क्या होगा श्ञाइएट्खा ओफ़ साइन ए थिटा हो गया और नीचे क्या ए क्या होगा टू पाई अपॉन देखें टू पाई ए टू पाई अपॉन ए वो है पूरा ए है और एक्स जो है वो थिटा है ऐसा बाद लेगी कि देखिए यहां पर लिमिट क्या होगी एसे जीरो अब देखिए यहां पर हम भी एक नहीं लिखना थेखिए क्का आप देखिए प्यक्रिद्शन कर कर दिया मद देखिए आगे बढ़ते हैं the one-of-one-a तो हैly एक्स की जगा पर हमसे पहले क्या दूकिद्ट-वेक्र कर ना है एक्स पर दो की लिमिट कितनी है? 0 है. upper limit minus lower limit upper limit A है तो x की जगहा पर हमें add करना है minus lower limit यानि कि जो zero है उसकी जगहा पर we have xyesi करना है माइनस सेहां यहां पर भी यह साइवी करना है साइन 2 π एक्स की जगाँ पर हमने एड करना है नीचे ए है अपन 2 π एपने माइनस अब हमें क्या करना है एक्स की जगाँ पर 0 एड करना है साइन 2 π इंटव जीरो नीचे ए है नीचे क्या होगा डीजगा प्रोत इन क्या होता है आपको अपर लिमीट माइनस लूबर लिमीट यानि कि जो X है उसकी जगाई पर पहले आपको अपर लिमिटेट करना है minus आपको X की जगाण पर क्रार्टर आपको लिमिटेट करना है अब देखे वक अठी होता है minus अब देखें यहाँ पर दुसरी इंकोर्टनbelt चीज है यहां पर a और a cancel हो जाएंगे अब आपको याद रखना है कि sin का n pi जो होता है वो 0 होता है यहां कि अगर sin 1 pi हो कहे 2 pi कहे 3 pi कहे sin का जो कोई भी n pi होता है उसकी value कितनी होती है 0 होती है तो देखे अगर 0 यहां पर sin n pi की value 0 होती है यहां पर क्या sin 2 pi है तो पाई की value भी कितनी होती है 0 0 divided by some anything 0 हो जाएगा minus यहां पर same ही होगा तो क्या बचेगा a और a answer हो जाएगा क्या answer आएगा one आएगा यानि कि हम कह सकते है कि यह जो equation हमें जो दिया गया है sorry equation तो नहीं कह सकते है हम ऐसा कह सकते है कि जो wave function side दिया गया है वह क्या है वह एक normalized wave function है हम ऐसा कह सकते हैं क्यों कि इसकी value हमें कितनी आई है one आई है अभी आई है आई पे उचे एफ यहा है ओर शॉड़ आई है